और देगें बड़े खबर सामने आरी चंगरी से जहापर, NIA की टीम ने चापे मारी की है सुत्री बेडा गाओ में मुहम्मद असकर अली के घर पर ये चापे मारी है चापे मारी में NIA की टीम के कई सदर्श्यामिल है असकर अली के छोटे बेटे से पूछ था अच के बाद मोबाईल को सब्त कर लिया गया है IS-IS से ये मामला जोड़ा हुआ हो सकता है ये बड़े ख़बर आपको हम बता रहे हैं चापर जमशेथपूर में देटराव एनाये ने चापे बाली की है IS-IS से ये पूरा मामला जोड़ावा हो सकता है RIA की दबिश चंदन क्यारी में देखने को मिली है सुत्री बेड़ा गाउ में मुहमद असकर अली के घर पर ये चापे मारी चल रही है असकर अली के बेटे से पूछता अच के पाद उनके मुबाइल को जब्त कर लिया क्या है फिल्हाल IS-IS से जुड़ा हुआ ये मामला हो सकता है फिल्हाल और इसी खाबर पर और बिशान कारी के लिए हमारे साथ चांदन क्यारी से समभादा आदा आप केस चुड़ चुके है वाप केस से की चुछ सरीके से आरा है कि ये दबिश चंदन क्यारी में आप देखने को मिल रही है असकर अली के छोटे बेटे से पूछता आच हो रही है फिल्हाल ये पूरा मामला किस तार से जुड़ता हुआ नजर आ रहा है जी यहाँ सबेरे से ही छापा हमारे चल रहा है चंदन केरी थाना चेतर के सुत्री बड़ा गाहों में और लगवग टीम के कई सदे से पहुँचे हैं सामने कई थाना है कि पूलिस ज़ान पहुँचे हैं बताय जा रहा है कि अजगर अली के छोटा बेटा सोसल मीडिया प्लाकफार्म पर कई तरह की सवाज बियारने के लिए काम करता था उसका 500 से ज़्यादा ग्रूप में रहने का बताय जा रही है जिसको लेकर यहां पर छापामरी चल रही है टीम के दोबारा मॉबाइल एवन कई समान जट किये जाने की बात बताय जा रही है बिल्कुल व्यों के शलिया आपका बहुत धरवाद हमारे साथ जोड़ने के लिए तबाम जानकारी अबारे दर्श्रकों के साथ पहुचारे के लिए कि जुस तरीके से यह पूरा तार कही न कहीं आई-स-आय से जोड़कर देखा गया वो इसलिए क्योंकि जुस तरीके से हमारे संबादा था ने यह जानकारे आप तक पहुचाएं कि कहीं न कहीं व्योंगा केस ने यह जानकारी ती है कि जो छोटे बेटे है आजकर अली के उनका किसी सोशल मीटिया प्लाटफॉर्म पर किसी संदेग दग पेटुस से जुड़नी की जो आशंका है वो जाहिर की गई है तो उसके बाद एना यह ने यह दबिश दी और वहाँ पर यह चापे मारी हुई लाइक अन शेर वीडियोस सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन न्यूस लावन भारत सच है तो दिखेगा